Hello Everyone, Namaskar, स्वागत है आप सभी का Study Coach 99 YouTube Channel में दोस्तों BTOP Students की जो Revaluation की Fist Payment है और सुरू हो चुकिए है आप सभी लोग Fist Payment कर सकते हैं Fist Payment करते टाइम कुछ Students की Problem आ रहे है जो कि हम आप लोग को उसका Solution इस वीडियो में बताने वाले हैं वीडियो को पुरलास तक जरूर बने रहेगा और आप सभी लोग की डेट यहां पर extend हो चुकिए और यह पोर्टल पर भी अपडेट हो चुका है 5 October से लेकर के 9 October तक और यहां पर आप लोग की फिस पेमेंट की जो डेट है 6 से लेकर की 11 तारिक तक ठीक है और उसके बाद में देशिप्ट जो है आप लोग पेमेंट करने के 24 घंटे बाद डाउनलोड कर सकते हैं तो दोस्तो प्राबलम कहां आ रही है स्टुडेंट की इस तरीके से पोर्टल ओपन हो रहा है और यहाँ पर लिखा रहा है प्लीज वेरिफाई दाटा इंटर डाइन ट्राइ अगें ठीक है यह सुजारी बहुत से स्टुडेंट कोछ से स्टुडेंट हमें मैसेज के हैं हमने उन लोग को मैसेज पे सालूसन बता दिया है और हमने सोचा कि लाओ आप लोग को एक वीडियो बना दे उसमें आप लोग को जो है बता दी कि कैसे जो है इसका क्या सालूसन है तो सबसे पहले आप लोग गलती कहां कर रहे हैं वो चीजे आप लोग ध्यान दिजेगा डेट आप बर्थ आप लोग को कैसे डालना है suppose that आपका डेट है 1-1-2001 ठीक है तो आप लोग को कैसे डालना है 0-1 यहाँ पर डेट हो गया और आप लोग को यहाँ पर कुछ भी लगाना नहीं है बीच में 01 और 2001 ऐसे डारेक्ली आप लोग को लिखना है बीच में आप लोग को कुछ भी लगाना नहीं है यहाँ पर आप सभी लोग ध्यान दिजे फॉर्मेट यहाँ पर लिखा हुआ है DD-MMYY इसी तरीके से DD में 01 डेट हो गया MM में यानि मन्त में आप लोग को पहला महीं न ठीक है वाई वाई ऐसे आप लोग को जो भी चीजे हैं 2001 इस तरीके से आप सभी लोग अपनी डेट आउफ वर्थ को फिल करेंगे डेट ऑफ वर्थ सही डाल लेऊंगे लेकिन आप सभी लोग बीच में ये सब चीजे लगा दे रहोंगे ठीक है तो ये सब चीजे आप लोग को नहीं लगानी है ठीक है तो दोस्तों ये थी आप सभी स्टुडिन्स के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट इन्फॉर्मिशन अगर ये वीडियो आपको हेलफूल लगे तो वीडियो को लाइक कर देजागा आप बाकी मिलते हम आप से नेक्स्ट बिल में किस नेक्स इन्फॉर्मिशन जानकारी क साथ तब तक के लिए बाए जाहिंद